ओम स्यान्ति हम सभी राज्योक का अभ्यास करते हुए परमानंद का अनुभव करते हैं लेकिन ये परमानंद उन्हें सर्वाधिक प्राप्त होता है जिनका मन और बुद्धी एकाग्र हो जाते हैं एकाग्रताई संसार में पहले से ही एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट रहा है कोई मनोस सहज एकाग्र हो पाता है कोई बिलकुल नहीं हो पाता है लेकिन एकाग्र होने के लिए जहां और बहुत सारी बाते आवश्यक हैं महीं इस्वरिये नसा भी इसमें एहम भूमी का निवाता है हमें अपने चित को इस्वरिये खुमारी से भरबूर करना होगा ब्रह्मा बाबा जैसे सदा इस नसे में रहते थे मैं गौडली स्टुडेंट हूँ बहुत बड़ा नसा था उनको ये भविस में मुझे नारायन बनना है विसम महराजन बनना है इस इस्वरिये नसे ने उनको सच्मुच बेफिक्र बाच्सा बना दिया था इस्वरिये प्यार में मगन कर दिया था एकागरता में परफेक्ट कर दिया था हम भी इस्वरिये नसे में रहें कौन पढ़ाने आया है हमें किसने आकर हमें सत्य ग्यान दिया है सबेरे सबेरे स्वयम भगवान परमशिक्षक बनकर हमें पढ़ाने आता है तो स्वयम भगवान पढ़ाते हैं और हम गौडली स्टुडेंट हैं ये नशा जितना अधिक से अधिक हमें रहेगा पढ़ाई पर उतना ही हमारा अटेंशन रहेगा उतना ही हमें इस इस्वरी ज्यान के अनमौल रतनों की वेल्यू भी होगी नहीं तो कईयों को ये ज्यान बिल्कुल साधारन लगता है वही तो आत्मा की बात है लेकिन आत्म ज्यान तो अतिगुये है ये अनुभव होने लगेगा हमें अपने भविश का नसा भी बाबा की तरही रखना है हम ये नहीं कहेंगे के हमें पता नहीं है हमें पता है हम भी म पहाम देवता बनने वाले हैं, अपने देव स्वरूप को जितना जाद हम इस परती में लाएंगे, हमारे अंदर देवत तो उतना ही आता जाएगा, देवत तो निखरता जाएगा, हमें ये नसा चड़ा रहे, कि ये देह छोड़ कर, मैं भी बहुत बहुत दिव्यता से पवितरता से संपन देवता बननूगा, अपना देव स्वरूप बार बार यादाता रहे, जैसे कि हमारे सामने खड़ा है, बहुत सुंदरन भोंगे, और भी बहुत सारे नसे, हमें अपने अंदर रखने हैं, कौन मुझे साथ दे रहा है, कौन मेरी जीवन नईया का खिव बना है, किसने मुझे काहा है बच्चे, सारे बोज मुझे दे दो, मैं तुम्हारे साथ हूँ, किसने हमें काहा है बच्चे, तुम चिंता न करो, मैं जो हूँ, मैं जो बैठा हूँ, तुम बेलकुल बेफिकर बात्सा बन जाओ, तो हम इस वरी एक खुमारी में चलें, इस ये नसा बहुत सुक्स्म है, ये बोलने का नहीं है, हम बार बार दूसरों को बोलेंगे, हमें भगवान मिला है, हमें भगवान पढ़ाता है, तो लोग सायद उतना इस बात को सुईकार न कर पाएं, लेकिन हम सुक्स्म रूप से जितना इस नसे में रहेंगे, उतना हमारे च ब्यास करेंगे, जद दो हमने कहें, मैं गौडली स्टुडेंट हूँ, स्वयम भगवान ने हमें सत ग्यान दिया है, बहुत बड़ी संपूर्णता की डिगरी हमें मिलने जा रही है, जो डिगरी वास्तों में बहुत बड़ी होगी, संसार में किसी को भी ये डिगरी प्राप नहीं है, दूसरा, मुझे भविस्त में एक महान देवता बनना है, इसको याद रखेंगे, और इसके साथ साथ प्रेक्टिस करेंगे, फरिष्टा सुद देवता बनने की, बस यह अभ्यास करें, मुझे फरिष्टा बन कर घर जाना है, और देवता बन कर वापिस आ जाना ह कितनी सुन्दर बात है, ऐसा कौन होगा जो फरिष्टे बनकर घर की और उडान भरें और धरा पर आएं तो देवता बन जाएं, भरपूर देवता, संपन देवता ये अभ्यास हमें बहुत लाइट करेगा, हमारी समस्याओं को हल करेगा, हर घंटे में एक बार, एक मिनट के अपने फरिष्टे स्वरूप और देवता स्वरूप को सामने रखेंगे, उसका अभ्यास करेंगे, और सारा दिन डबल लाइट होकर दिन चरिया को व्यतीत करेंगे, ओम स्यान्ति